सेम्रियावा विकास खंड में ग्राम पंच शायत बागनार गाउं में एक पक्य मकान में रविवार को तोपर हर करीब बारा बजे अग्यात कारणों के चलते अचानक आग लग गई देखते हैं देखते हैं आग पुरी घर में फैल गई आगतरी तेज थी कि मोहले के लोग कुछ समझ पाते हैं तब तक आग ने विक्राल रुप धारन कर लिया था जिससे कमरे में रखा गरीलू समान जलकर राख हो गया घटना के जानकारे मिलते ही काउं के लोगों ने वे देट बर्ष्य बच्ची रहनुमा पुत्री ललहा उर्फ एहमत की बेटी जलकर मर गई है इसके साथ ही तीन बकरी बड़ी और दो छोटी बकरी भी जलकर खाक हो गई है आग लगने का कारण अभी तक सपष्ट नहीं हो पाया है पके मकान के बाहर मड़ई से सो रही और ने इसके सूचना प्रशासन को दी है सूचना मिलते ही मौके पर पहुचे श्रेफर अधिकारी खलिलावार ब्रजेश संग वबजला अधिकारी शलेश कमार दूबे तैसलदार जनारधन प्रसाद धारा सायन प्रभारी पंकच कुमार पांजे नेक पाज संजर कुमार म अधिकारी श्रास साहित पुलिस करीम वर राजस्व विभाग करीम घटनस्तल पर पहुचे